जय हिंद everyone, my name is Gagandeep and I welcome you all on our YouTube channel name proud group of NCC. और अगेन आपके लिए एक बहुत ही बड़ी खुशखबरी है जो ये मैं न्यूज़ आपको देने वाला हूँ। ये आप सामने देख सकते हैं कि ऑफिशियल नोटिफिकेशन है जो कि sub inspector in Delhi police and central armed police forces examination के बारे में है। देखो, आपको पता होगा कि SSC-CPO का एक एग्ज़ाम लेती है जिसके अंदर delhi police के एसआई से लेके आईटीबीपी, एसएसबी, सीआईएसएफ जितनी भी पैरामिलिट्री फोर्सेज है जिनको हम अर्धसैनिक बल बोलते हैं, जो कि होम मिनिस्ट्री के अंडर आते हैं, तो उन सभी के एसआई पोस्ट के लिए और ASI assistant sub inspector post के लिए एग्ज़ाम लिया जाता है सीपीओ वाला। उसके अंदर अब NCC वालों को डायरेक्ट बेनिफिट मिलने वाले हैं और चाहे आपके पास A‟ Certificate है, B‟Certificate है या C‟Certificate है, उसी के हिसाब से आपको अलग-अलग मार्क्स अलॉट होने वाले हैं। तो मैं अभी बताने वाला हूँ आपको कितने कितने मार्क्स मिलेंगे, कितनी परसेंटेज होगी, कब जाके वे मार्क्स मिलेंगे, उससे आपको कितना ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है। तो ये वीडियो सुनना ध्यान से। और स्टार्ट करने से पहले मैं एक बात बता दूं कि अगर आपका कोई भी डाउट बचता है ना वीडियो को देखने के बाद, तो वो आप कमेंट बॉक्स में तो पूछ ही सकते हैं। उसके अलावा इंस्टाग्राम का मेरा जो लिंक है ना, वो मैं डिस्क्रिप्शन के अंदर ही दे दूंगा, तो वहाँ पर आप मुझे डायरेक्ट मैसेज करके भी पूछ सकते हैं ताकि आपके सारे डाउट क्लियर हो सकें। तो स्टार्ट करते हैं। देखो, ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है एसएससी का। एसएससी आपको पता है जो सीजीएल का और सीपीओ का एग्जाम लेती है, तो ये सीपीओ के एग्जाम के लिए है, ठीक है। और सीपीओ का एग्जाम मैंने खोल रखा है, इसमें आप देख सकते हैं sub inspector in Delhi police and central armed police forces examination. ये अभी अभी हाल ही में फॉर्म भरे गए हैं। और इसमें मैं सर्च में जा रहा हूँ, मैं सर्च में गया और मैंने NCC सर्च किया। जैसे ही मैं इसको NCC सर्च करता हूँ और मैं देखता हूँ तो ये देखो यहाँ पे 11.5 नंबर का जो कॉलम है उसमें क्या है कि national cadet corps certificate holder as on 1/1/2021, यानी कि इससे पहले उनके पास NCC का सर्टिफिकेट होना चाहिए, will be given bonus marks in paper 1 and paper 2 which will be added to the normalized score of such candidate as per the following scheme। थोड़ा सा मैं बता दूं मार्क्स बताने से पहले, पहली बात तो ये कि जो सीपीओ का एग्जाम होता है जो एसएससी लेती है, उसमें दो एग्जाम होते हैं, एक प्री होता है, एक मेंस होता है। प्री भी 200 मार्क्स का होता है, मेंस भी 200 मार्क्स का होता है। प्री के अंदर पचास की इंग्लिश, पचास की जीके, पचास का मैथ और पचास की रीजनिंग आती है, तो 200 मार्क्स का हो गया। और इसी तरीके से मेंस भी 200 मार्क्स का होता है और मेंस में सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश आती है। बीच में इन दोनों के बीच में आपका फिजिकल टेस्ट होता है और इस तरीके से ये एसआई के लिए एग्जाम होता है, एसआई और एएसआई के लिए, delhi police और जितने भी हमारी पैरामिलिट्री फोर्सेज है उनके लिए। तो अब देखो यहाँ पर अगर आपके पास NCC का C‟Certificate है तो आपको 5% ऑफ द मैक्सिमम मार्क्स मिलेंगे, 10 मार्क्स। और ये 10 मार्क्स नहीं, ये 20 मार्क्स है। क्यों? क्योंकि 10 मार्क्स आपको प्री में मिलेंगे, क्योंकि प्री टोटल 200 मार्क्स का, 200 का 5% निकालेंगे 10 मार्क्स हो गए।
तो प्री में मान लो 140 पे कट ऑफ गई है तो एकदम से आपके 150 मार्क्स हो जाएंगे। अगर आपके मान लो 140 नंबर आए हैं तो आपके 10 मार्क्स ऐड कर दिए जाएंगे उसके अंदर और आपके 150 हो जाएंगे। तो आप एक बार सोच के देखो ये चीज़, वहाँ पर जो इतना कंपटीशन होता है कि वहाँ पर point two five, point seven five, point five marks से बच्चे रह जाते हैं या फिर अपनी मेन पोस्ट जो उनको चाहिए होती है उससे रह जाते हैं, वहाँ पे 10 मार्क्स एक्स्ट्रा, वो भी सिर्फ प्री में। और अगर प्री क्वालिफाई होता है और बाद में रनिंग क्वालिफाई होती है, जब आप मेंस के लिए जाते हैं तो 10 मार्क्स उसमें, यानी कि टोटल जो मेरिट लिस्ट बनेगी फाइनल उसमें 20 मार्क्स एक्स्ट्रा मिलेंगे NCC C certificate वालों को। तो एक तरीके से बहुत ही बड़ी चीज़ है, अगर कोई समझे तो इस बात को, किसी ने सीपीओ का एग्जाम दिया हो तो वो इस बात को तो मेरे हिसाब से अच्छे से समझ पाएगा। अगर आपने सी नहीं किया, सिर्फ बी किया है तो आपको 6 मार्क्स एक बार और 6 मार्क्स अगली बार, यानी कि 12 मार्क्स मिलेंगे। और सिर्फ ए किया है तो 4 मार्क्स और 4 मार्क्स 8 मार्क्स एक्स्ट्रा मिलेंगे। अगर सिर्फ ए भी किया है ना तो 8 मार्क्स, जहां पर point two five, point five marks से पर्सन कट ऑफ क्वालिफाई करने से रह जाते हैं, वहां पर 8 मार्क्स भी बहुत बड़ी बात होती है और C certificate वालों को वहां पर 20 मार्क्स एक्स्ट्रा मिलेंगे। तो ये मेरे हिसाब से बहुत ही बड़ी जीत है हमारी कि जो NCC वालों को अब जो जितने भी ये होम मिनिस्ट्री के अंडर आती हैं ये सारी चीज़ें, जितनी भी पैरामिलिट्री फोर्सेज होती हैं, अर्धसैनिक बल आते हैं, तो इनके अंदर हमको मार्क्स मिलने, एक्स्ट्रा बोनस मार्क्स मिलने स्टार्ट हो गए हैं। तो ये हमारे लिए बेनिफिशियल साबित होगा और हम बिल्कुल उम्मीद कर सकते हैं। मैंने 2 दिन पहले वीडियो बनाई भी थी जिसमें मैंने बताया था कि अब जितने भी स्टेट पुलिस के एग्जाम होंगे, हालांकि जो स्टेट पुलिस आती है वो स्टेट गवर्नमेंट के अंडर आती है, लेकिन होम मिनिस्ट्री ने सभी स्टेट गवर्नमेंट को भेजी है नोटिफिकेशन कि आप इंसेंटिव दो, NCC के जितने भी कैडेट हैं उनको एक्स्ट्रा मार्क्स दो और उनका, उनको नोटिस बना के भेजना है कि हमने कितने मार्क्स दिए हैं हर एक स्टेट ने। तो आने वाले जितने भी अब एग्जाम होंगे स्टेट पुलिस के, जितनी भी नोटिफिकेशन निकलेंगी, तो बिल्कुल बिल्कुल पूरी उम्मीद है कि उनके अंदर NCC वालों को एक्स्ट्रा मार्क्स मिलेंगे। तो सभी के लिए बहुत ही खुशी की बात है। अगर आपको भी ये वीडियो अच्छी लगी है तो आप दोस्तों तक शेयर कीजिए और कमेंट के अंदर जय हिंद लिखना ना भूलें। इस तरह की और वीडियो के लिए proud group of NCC YouTube channel के साथ जुड़े रहिए, क्योंकि इस पर मैं NCC और डिफेंस से रिलेटेड वीडियो बनाता रहता हूँ। तो इस तरह की और वीडियो के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ। नेक्स्ट वीडियो तक जय हिंद, जय Bharat, thank you very much.